आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो नौवां लेक्चर है ये भैया, ठीक है। और फ्लो का आज क्लास शुरू होगी पाँच बजे। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो आप फटाक से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। अ, नंबर पे मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप रिसीट के साथ, नहीं तो आप ऐप पे चले जाइए, वहाँ पे आपको हर घंटे जो है वो लिंक शेयर हो रहा है। तो आज पाँच बजे जो है वो क्लास शुरू होगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, अ, आज तुगलक से हम शुरू करेंगे। तो इससे पहले हमने ख़त्म कर दिया था किसको, खिलजीज को, और अभी हम तुगलक्स की बात करेंगे। फिरोज शाह तुगलक, इसके बाद अभी हम घियासुद्दीन तुगलक और Muhammad Bin Tughlaq की बात करेंगे। तो मुबारक खिलजी तक हमने देख लिया था, हमने आपको बताया था कि तेरह सौ बीस में मुबारक खिलजी को खुसरो खान ने मार दिया। खुसरो खान ने, खुसरो खान को घियासुद्दीन तुगलक ने मार दिया। कौन था ये, इसके बारे में हमको ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, लेकिन, अ, अलाउद्दीन खिलजी बड़ा इंप्रेस था और इसको दीपालपुर और मुल्तान का गवर्नर बना दिया था कि जाओ बेटा तुम गवर्नर हो। अब जब मुबारक खिलजी का हमने पिछली बार देखा था कि कैसा, किस तरीके का टेरर था, मतलब लोग परेशान हो गए थे उसके कि भाई पागल इंसान है ये, इसको किसी तरीके से हटा दो, है ना। तो काफी ज्यादा टेरर था, आतंक था बेसिकली। तो अब हुआ ये कि मुबारक खिलजी को हटाया, हट भग। तो मुबारक खिलजी उस समय बहुत सारे पत्र लिखे घियासुद्दीन तुगलक ने कि इसको हटाओ हटाओ, नहीं हुआ, हारा वो, मतलब खुसरो खान ने मार दिया म-, अ, मुबारक खिलजी को। फिर इसने खुसरो खान से जाके जंग लड़ ली, खुसरो खान को हराया और ये बैठ गया गद्दी पे। तो घियासुद्दीन तुगलक को, को किसी ने भी अपोज नहीं किया। क्यों अपोज नहीं किया? क्योंकि एक तो ये टर्क था, ठीक है, और टर्क्स जो थे वो बढ़िया थे, मतलब सभी टर्क्स थे, नोबल्स भी टर्क्स थे, तो जाहिर सी बात है कि कोई और को वो नहीं चुनेंगे, कोई औरत या कोई टर्क्स या कोई अफगान, अफगान और टर्क नहीं, आप ही को चुनेंगे। तो बेसिकली टर्क। दूसरी पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये कि इसने बड़े अच्छे से ट्रीट किया नोबल्स को। जैसे अलाउद्दीन खिलजी ने नोबल्स को मरवा दिया था, है ना। अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया था कि जिस, जि, जिन नोबल्स ने अलाउद्दीन खिलजी के लिए काम किया, जलालुद्दीन को धोखा दिया, उसको खत्म कर दिया। अलाउद्दीन खिलजी का मारना, मानना था कि आज ये इनको धोखा दे रहे, कल को हमको धोखा देंगे, लेकिन इसने नोबल्स को बहुत अच्छे से ट्रीट किया। जितने भी लोग थे ना, जितने भी सोल्जर्स थे, पिता समान सलूक करता था ये कि मैं तुम्हारा पिता हूं, टेंशन ना लो। उसके बाद इसने टैक्सेस कम किए। जैसे खिलजियों में तो बहुत टैक्सेस, अनाप शनाप ढेरों टैक्सेस, तो इसने टैक्सेस वन फिफ्थ और वन थर्ड, बस इससे ज्यादा नहीं, twenty percent, thirty three percent maximum, इससे ज्यादा जो है वो टैक्स ना लगाओ। हिंदुओं की हालत बहुत खराब हो गई थी, इसके समय में बेटर हुई, बहुत अच्छी तो नहीं, बेटर हुई, क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी चाहता था कि कोई हिंदू अमीर ना बने, लेकिन इसने बोला ठीक है, ऑफिसर्स को बोला ऐसा नहीं है, एकदम रखने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एक लिमिट तक ही रखने देना।
मार्केट को दोबारा रिस्टोर किया, मार्केट जो फिक्सिंग प्राइस थे वो हटाया। नहर सिस्टम जो है वो गियासुद्दीन तुगलक लेके आया था, याद रखिएगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। नहर सिस्टम इसने नहर को जो, नहर को इसने बहुत सिस्टम क्या मतलब बहुत अच्छे से इसने नहरों को जो है वो ऑर्गेनाइज किया, क्योंकि खेती चाहिए थी और खेत में पानी चाहिए था, तो इसने खेतों को नहरों से जोड़ दिया। तो इसने काफी नहर बनाई। बाद में फिरोज शाह तुगलक जो है वो उसको एक कदम आगे ले गया, जब उसने चार नहर और बनवा दी ताकि खेती जो है वो बहुत अच्छी हो सके। और इसका नाम गाजी मलिक था बेसिकली, ठीक है। अब इसका बेटा था उलूग खान। अच्छा, दो इसने एक और चीज आपको बता दूं कि इसने दो जो है वो रिवोल्ट सप्रेस किए थे। एक बार बंगाल में हो गया था, बंगाल में तीन भाइयों के बीच में रिवोल्ट हो गया था, ठीक है। तो फाइनली ये गया और उसने दो को हटाया और नासिरुद्दीन को बोला कि आज से तुम रूल करना, बंगाल में रिवोल्ट। फिर वारंगल, मतलब उस समय वारंगल बोला जाता था, तेलंग, आज का तेलंगाना मतलब आज का आंध्रा, तो वहां पे जो काकतीय किंगडम अपने बेटे Muhammad Bin Tughlaq को भेजा, ये, ये इंसान Muhammad Bin Tughlaq को भेजा कि जाओ, 1321 की बात है, 1320 में ही आया था, 1320 से लेकर 1325 तक था। तो इसने Muhammad Bin Tughlaq को भेजा कि जाओ बेटा उसको हराओ। तो ये पहला अटेम्प्ट इनका फेल हुआ, कोई बात नहीं, माफ कर दिया। लेकिन दूसरे अटेम्प्ट में सक्सेसफुल हुए और भैया राजा रुद्र को लेके आए और उसके बाद फिर जो है वहां पे इन्होंने, अ, पूरा उसको सबड्यू किया उस किंगडम को। फाइनली Muhammad Bin Tughlaq ने ही गियासुद्दीन तुगलक को मरवा दिया। हुआ क्या, किसने बड़ा सा पवेलियन बनाया, गद्दी चाहिए थी Muhammad Bin Tughlaq को, और बोला जैसे ही पिताजी आएंगे ग-, ये तख्ता टूटेगा और उसमें गिर के मर जाएंगे। यही हुआ। पवेलियन एकदम खोखला था, हाथी से आए गियासुद्दीन तुगलक, ए, टूटा तड़ तड़, हाथी उनके ऊपर, खेल खत्म। अब Muhammad Bin Tughlaq को सत्ता मिली। Muhammad Bin Tughlaq के बारे में जानते हैं हम, है ना। तो Muhammad Bin Tughlaq बेसिकली देखिए जो इंपॉर्टेंट है गियासुद्दीन तुगलक के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं आपको पढ़ना है। Muhammad Bin Tughlaq का नाम था एक उलूग खान और एक जौना खान, ये दो याद रखिएगा क्योंकि ये वन वर्ड में एसएससी के एग्जाम्स में तो सीधा सीधा सवाल पूछ लिया जाता है। उलूग खान और जौना खान, ये इसका नाम था। बाद में इसने अपना नाम Muhammad Bin Tughlaq रख दिया। क्या तरीका, 1325 से लेकर 1351 तक ये रहा, ठीक है, 26 साल तक इसने रूल किया। अब Muhammad Bin Tughlaq के बारे में जानते हैं, आपको बता दूं, ठीक है। Muhammad Bin Tughlaq जो है भैया, ये अप-, ये मतलब समझ लीजिए कि राजा बेटा, Muhammad Bin Tughlaq राजा बेटा, हर एक ऐसा बेटा, हर कोई जो चाहे कि यार बेटा हो तो ऐसा ही हो। एस्ट्रोनॉमी, मैथमेटिक्स, साइंस, राइटिंग क्या बढ़िया, गजब का कैलीग्राफिस्ट, भाषाओं का ज्ञाता, हाईली इंटेलिजेंट पर्सन, इतना इंटेलिजेंट। अब जाहिर सी बात है कि अब कोई अगर देखिए, हर इंसान चाहता है कि जो हमारा साम्राज्य है, देश है, राज्य है, शहर है, उसमें पढ़े लिखे इंसान है। एक पढ़े लिखे इंसान को बहुत जानकारी होती है और वही समाज को आगे लेके जाते हैं, ज्ञानी आगे लेके जाते हैं, महाज्ञानी। अब लोगों को लगा कि भाई ये तो कमाल ही कर देगा। लोगों ने इसका बहुत अच्छे से स्वागत किया कि अरे भैया Muhammad Bin Tughlaq आए हैं, भैया ये इससे बढ़िया तो कोई हो ही नहीं सकता, एमबीटी कमाल कर देंगे ये। All bow to the king Muhammad bin Tughlaq, everyone was there. और हर किसी ने Muhammad Bin Tughlaq को सपोर्ट किया कि भाई तुम ही हो हमारे राजा, तुमसे बढ़िया कोई है ही नहीं, तुमको हर एक चीज के तो नॉलेज है यार। लेकिन देखिए यही फर्क होता है, नॉलेज से फर्क नहीं पड़ता है, फर्क पड़ता है आपकी कॉमन सेंस से। पढ़ाई से, किताबें रटने चाटने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वो ये जरूर काउंट होगा कि आपका कॉमन सेंस क्या है, क्या फैसला ले रहे हैं, सिचुएशन के हिसाब से आप फैसला ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। एक पढ़ा लिखा इंसान, अब अलाउद्दीन खिलजी को देखो, वो अनपढ़ था, लेकिन क्या भयानक तगड़े तरीके से उसने रूल किया, ये चीज है। तो चलिए हम इसके चार ब्लंडर्स की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो इसकी रेवेन्यू पॉलिसी। फर्स्ट, ये पूरा बहुत एक्सपेंशन हो गया था तुगलक्स के समय, तो पहली जो है वो इसकी रेवेन्यू पॉलिसी। अब इसकी जो रेवेन्यू पॉलिसी थी, ठीक है, ऐसे नहीं करते हैं, ऐसे करते हैं, है ना। जो इसकी रेवेन्यू पॉलिसी थी, इसने टैक्स बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, आधा आधा टैक्स देना पड़ता था लोगों के पास। लोगों को देखिए 1325 में आया, इसको लगा कि भाई पैसे चाहिए सबसे पहले तो, तो पैसे के लिए हमको रेवेन्यू चाहिए। रेवेन्यू के लिए खूब टैक्स लगाओ, जितना हो सके जो है वो टैक्स लगाओ लोगों के ऊपर, और लोग जो है वो ढेरों खूब सारा जो है वो पैसा देंगे। अब देखिए टैक्स कैसे लगाएंगे आप, आप जमीन पे टैक्स लगाएंगे, जमीन का असेसमेंट होगा प्रॉपर, प्रॉपर असेसमेंट जमीन का हुआ ही नहीं, रिपोर्ट्स जो है वो गलत थी, और लोग बोलने लगे कि भाई अच्छा इस समय फेमाइन भी आया हुआ था कि एक तो हमारे पास ऑलरेडी पैसा नहीं है और तुम बोल रहे हो टैक्स पे टैक्स, टैक्स पे टैक्स, ये क्या बकवास है, इतना ज्यादा टैक्स लोगे क्या, ऐसा तो हमने कहीं नहीं सुना, हम नहीं देंगे टैक्स, भाड़ में जाओ तुम। और बहुत सारे लोग परेशान हो गए, बहुत सारे लोग इसमें बागी हो गए और जाके किंगडम पे ही अटैक करने पड़े। और बाद में ये समझ में आया, क्या कहते हैं कि हमने बहुत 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 बड़ी गलती कर ली। अब फिर उसने अपने डिसीजन को वापस लिया कि ये काम करते हैं, डिसीजन को पूरा का पूरा वापस ले लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी, तीन हाथ से निकल गया था। First impression is last impression, और लोगों को पता चल गया था कि बहुत बेवकूफ है। आपको बता दूं कि इसको वाइस फूल किंग की उपाधि दी गई है। कभी भी अगर सवाल पूछा जाए ना कि who in India is known as wise fool sultan, तो that is Muhammad bin Tughlaq, MBT, wise fool king बोला जाता है इसे, कि बुद्धिमान तो बहुत था लेकिन उतना ही बेवकूफ भी था।
तो अब लोगों को समझ में आ गया कि भैया देखो ये डेंजरस इंसान है, इससे बच के रहना है, इसके डिसीजन पता नहीं कब किसको प्रॉब्लम में ले आए, तो थोड़ा सा सतर्क रहेंगे हम लोग। चलो कोई बात नहीं। अगला इसने बनाया रेवेन्यू पॉलिसी के अंदर आता है दीवाने कोही, यही भी बड़ा इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। दीवाने कोही जो है, कोही एग्रीकल्चर, इसने एक एग्रीकल्चर का अलग डिपार्टमेंट बना दिया, ठीक है। अब इसमें क्या किया इसका, देखिए इसकी मंशा बहुत अच्छी थी, नो डाउट, आदमी बहुत अच्छा था, लेकिन एग्जीक्यूशन गलत कर दिया, गलत टाइम पे गलत फैसले ले लिए। सही टाइम पे सही फैसले ले लो तो निकल पड़ेगी, गलत टाइम पे गलत फैसले ले लोगे या गलत टाइम पे भी अगर सही फैसले लोगे तो भी नीचे जाओगे। टाइमिंग बहुत सही होनी चाहिए बेटा। तो दीवाने कोई, अब ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, अब इसने सत्तर लाख रुपए जो है वो खर्च कर दिया। उस समय सत्तर लाख की बात थी, खैर उस समय तंका और जित्तल चल रही थी करेंसी। अब इतने ज्यादा पैसे, इतना ज्यादा इन्होंने मतलब वर्थ है इस, बहुत ज्यादा। अब इसने कहा कि अनकल्टिवेटेबल, अनकल्टिवेबल जो लैंड है, जिस जमीन से ही पैसा आएगा, तो जो भी बंजर जमीन है उसको उपजाऊ बनाओ और जमीन के हिसाब से यहां पे खेती करो। लेकिन ये डिजास्टर साबित हुई। कैसे? सबसे पहली बात तो जो ऑफिसर्स थे वो इनएक्सपीरियंस्ड। इसने ऑफिसर्स का जो चुनाव किया था अपने ही जैसा लेके आया। ये जमीनें, जमीन से जुड़ा होना चाहिए, ऐसे ऑफिसर्स को लेके आओगे ना जिसको वहां पे नॉलेज होनी चाहिए। अगर मैं एक आईएएस ऑफिसर को मैं नासा, नासा में डीआरडीओ में भेज दूं तो क्या वो चल पाएगा? नहीं। तो एक तो ऑफिसर्स, फिर करप्शन बहुत होता था, बहुत ही ज्यादा करप्शन होता था, भयानक करप्शन हुआ इसमें, ठीक है। तीसरा पॉइंट यह है कि लोगों को भी समझ में नहीं आया, क्योंकि देखिए जमीन तो बंजर थी, आप उसको उपजाऊ कैसे बनाओगे? आप इतना पैसा लगा रहे हो, इतना पैसा फूंक रहे हो, लेकिन आप ये बताओ कि आप फूंक किस पे रहे हो, कितना आपको रिटर्न दे देगी, है कि नहीं? ठीक है। तो इन सब चीजों की वजह से ये पूरी तरीके से फेल हो गई और ये दो साल के अंदर अंदर हुआ, तेरह सौ सत्ताईस आ गया था। तो इनकी Economic पॉलिसी एकदम डूब गई, रेवेन्यू पॉलिसी, एग्रीकल्चरल पॉलिसी गए काम से। अब उसके बाद हमें देखते हैं कि जो इसने second point, transfer of capital, सबसे हास्यास्पद डिसीजन था दोस्तों ये, ठीक है, तेरह सौ सत्ताईस में सबसे हास्यास्पद, ठीक है। इसने देखिए ये परेशान हो गया था दो साल के अंदर अंदर, और अब यंग था, परेशान हो गया, बोला कि यार बहुत लोग मुझसे चिढ़ रहे हैं और सही नहीं है मेरे हिसाब से, चलो अब हवा पानी बदल के आते हैं। तो काकतीय किंगडम आपको पता ही है, साउथ में तो जीत के आया ही था ये, तो बोला कि चलो देवगिरी चलेंगे अब। देवगिरी पंद्रह सौ किलोमीटर का सफर, दिल्ली से देवगिरी चलेंगे अब। बोला ठीक है चलेंगे, कोई बात नहीं है। नहीं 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 हम नहीं चलेंगे, सब चलेंगे। कहते हैं, कहता हाँ तुम भी चलोगे, हैं सब के सब। तो ये क्या किए, इसने ऑर्डर दिया कि दिल्ली में कोई इंसान रहेगा ही नहीं, सब मेरे साथ कहां चलेंगे, देवगिरी। अबे अगर हेडक्वार्टर शिफ्ट होता है या कैपिटल शिफ्ट होती है तो क्या तु, चलो तुम अपनी आर्मी को ले जाओ या तो उन लोगों को ले जाओ जो जरूरत, तुम क्या बच्चों को ले जा रहे हो, बूढ़ों को ले जा रहे हो, सबको ले जा रही है।
इनफैक्ट जो अपाहिज थे उनको भी ले जा रहा है, और अगर अपाहिज मर गए तो मर गए, या अगर कोई चल नहीं जा रहा तो वहीं मार के फेंक दो इसको, ऐसा हिसाब किताब। तो ये हर किसी को ले जा रहा है। अब इतना लंबा सफर, राजा तो राजा है भैया, संत सूफी हर किसी को, तो अब ये तो बढ़िया से चल रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग मर गए, अच्छे खासे मारे गए लोग। ये इतना बड़ा जो ट्रांसफर हुआ, ये आज तक का सबसे विवादास्पद, पूरे कैपिटल शिफ्ट तो हर किसी को लेके जा रहा है वापस। तो अब भैया देवगिरी पहुंचे, एक महीने एक डेढ़ महीने बाद देखा कि आधी जनता साफ मर गई, कोई बात नहीं। अब उसके बाद ये आठ साल वहां पे रहे, होम सिकनेस हो गई कि वापस दिल्ली चलेंगे, हमको यहाँ के हवा पानी जो है वो जम नहीं रहा है। आप इतनी दूर से आए हो, एक तो वहां के लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया, गए तो बहुत ढोल नगाड़े बजा के थे, लेकिन लोगों ने ही मना कर दिया कि भैया कौन आ गया, हम नहीं एक्सेप्ट एक्सेप्ट करेंगे। तो बोला कि वापस दिल्ली चलेंगे, तो फिर ये वापस दिल्ली आया सबको लेके, आधे लोग वहीं मर गए और मर गए, तो कोई बचा ही नहीं एक तरीके से। तो ये बहुत ही डिजास्ट्रस इसका डिसीजन था, बहुत ही डिजास्ट्रस ये जो कैपिटल। फिर इसकी टोकन करेंसी, अगला टोकन करेंसी। अब टोकन करेंसी क्या थी? टोकन करेंसी बेसिकली क्या क्या कि उस समय देखिए सिल्वर का थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था, खुदाई मुश्किल थी और सिल्वर कम मिल रहा था। तो इसने क्या किया, इसने ब्रॉन्ज कॉइन को सिल्वर की जगह रख दिया कि bronze coin is equal to silver. जैसे आज होता है ना, पहले भी सिल्वर गोल्ड था, लेकिन आज आपको सौ रुपए पांच सौ रुपए, अब अगर मैं बोलूं कि सौ रुपए का नोट इज इक्वल टू पांच सौ रुपए का नोट, तो हो जाएगी बैंड बज जाएगी। तो इसने क्या किया, ब्रॉन्ज, भाई सिल्वर और ब्रॉन्ज में कोई फर्क, वो आप एक बात बताओ कि हीरे, हीरे को रख लो और कोयले को रख लो, तो दोनों में जमीन आसमान का अंतर है ना। तो यहां पे ब्रॉन्ज को रखा मैंने, सिल्वर को रखा, वो दोनों सेम कैसे हो गए? नहीं होंगे ना। लेकिन इसने कहा कि नहीं, ये ब्रॉन्ज जो है वो that will be equivalent to silver. अब हुआ क्या, हिंदुओं की निकल पड़ी, उन्होंने कहा बहुत बढ़िया डिसीजन महाराज, वेरी गुड। काउंटर फीटिंग होने लगी। ब्रॉन्ज कॉइन जो सिल्वर वाले निकाले गए थे उसमें इतनी खामियां थी कि घर घर में मिंट, मिंटिंग बन गई, घर घर में मिंट होने लगे, भट्टी बना के कॉपर कॉइन्स निकलने लगे, ब्रॉन्ज कॉइन्स निकलने लगे। यानी कि खूब खूब जाली करेंसी जो है वो छपी, जिसकी वजह से इकोनॉमी डाउन हुई, इनका किंगडम डाउन हुआ। तो ये बोलने लगा यार पैसा आना चाहिए, जा क्यों रहा है, खजाना तो बढ़ ही नहीं रहा है और लोग खूब अमीर हुए जा रहे हैं। तब पता चला पूरे मार्केट में जाली करेंसी चल रही है। तो ये भी एक बहुत ही डिजास्ट्रस डिसीजन था जो कि पूरी तरीके से जो है ये तेरह सौ उनतीस में इसने जो है वो इंट्रोड्यूस किया था, वो फेल हो गया। फिर इसके एक्सपेंशंस है ना, ये भी अब ये पैसा खूब लगाता था, बिना सोचे समझे पैसा लगा देता था। खुरासन किंगडम रूल कर रहा था इराक में, इन्होंने कहा कि भैया हमारी जो सत्ता है वो सिर्फ यहां पे ही नहीं होनी चाहिए, दिल्ली में ही, इसको दूर दूर तक फैला दो, दूर दूर तक ले जाओ।
तो ये इराक में गए खुरासन कि चलो वहां पे जीत के आते हैं। ये एक्सपेडिशन करने गए, तीन लाख रुपए खर्च किए, ऑफिसर्स ने बोला हम नहीं जाएंगे, बीच से ही वापस आ गए क्योंकि हम पीटे जाएंगे बहुत ज्यादा। सेम कराजल एक्सपेडिशन के साथ हुआ। मंगोल्स अगेन अटैक करते थे। भाई देखो अलाउद्दीन खिलजी के समय चुप हो गए थे मंगोल, लेकिन अटैक कर रहे थे। इनके समय भी अटैक किया, डर के मारे बैठ गए। ये मंगोल्स को पैसा देने लगे कि भाई देखो लोग वैसे ही बहुत ज्यादा टेंशन में हैं, ये अटैक करेंगे और ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, अगर हम हार बार गए तो और बेइज्जती हो जाएगी, तो इससे अच्छा लो पैसा लो तुम, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हैं वो एक तरीके से हुई हैं। ओके, तो अब Muhammad Bin Tughlaq के ये जो चार डिसीजन थे बहुत ही डिजास्ट्रस थे, जिसकी वजह से इसको वाइस फूल किंग कहा जाता था। फिर तेरह सौ इक्यानवे में ही एक एक्सपेडिशन के दौरान इसकी मृत्यु हो गई और इसका जीवन कुछ अच्छे काम भी किया, ऐसा नहीं है, ठीक है, लेकिन ज्यादातर काम इसके बड़े अजीब और गरीब और अटपटे रहे। अब अगले हम फिरोज शाह तुगलक के बारे में जानेंगे, फिरोज शाह तुगलक और लेटर तुगलक के बारे में, और फिर हम तुगलक को खत्म करेंगे। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आएगा, अच्छा लगा होगा। बाकी जैसा कि हमने बताया, शानदार फ्लो का कोर्स, इसको आप जरूर अवेल करें। आज पांच बजे क्लास होगी। Thank you so much.